हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फ्रेंड STUDY CIRCLE चैनल में। और दोस्तों अपडेट दी जाएगी आपको उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड से, इसके साथ ही उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से रिलेटेड अपडेट है। चैनल पे आपने पहली बार विजिट किया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे आपको गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट मिलते रहेंगे। तो दोस्तों सबसे बड़ी अपडेट ये है उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती द्वारा यहाँ पे नोटिस जारी हुआ है। और जैसा कि आपको पता है कि दरोगा भर्ती के लिए 9534 पदों के लिए ये आवेदन आए हैं, विज्ञापन जारी हुए थे और ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट भी हो चुके थे और इसके पहले भी डेट को बढ़ाया गया था और यहाँ पे फिर से डेट को बढ़ा दिया गया है 16 दिन के लिए और ऑफिशियल नोटिस के थ्रू आपको ये अपडेट दे दी जा रही है। तो जो भी स्टूडेंट अभी तक दरोगा भर्ती का फॉर्म फिलअप नहीं किए हैं वे स्टूडेंट अपना डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करके डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करने के बाद इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं 1.2 जो दिया गया है, बताया गया है, उक्त पदों हेतु आवेदन पत्रों को भरे जाने के लिए वांछित प्रमाण पत्र बनवाने में कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते लॉकडाउन होने से साइबर कैफे बंद होने आदि के कारण अभ्यर्थियों के समक्ष आ रही समस्याओं के दृष्टिगत बोर्ड द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की अंतिम तिथि को 16 दिवस और बढ़ाते हुए दिनांक 15/6/2021 किए जाने का निर्णय लिया जाता है। तो दोस्तों बहुत बड़ी अपडेट है, क्योंकि कई स्टूडेंट ऐसे हैं जो डॉक्यूमेंट प्रिपेयर नहीं कर पाए थे और उनके मन में ये था कि डेट बढ़ जाता तो बेहतर होगा, क्योंकि मेरी जान पहचान के स्टूडेंट हैं और वे लोग डॉक्यूमेंट अपना प्रिपेयर नहीं कर पाए थे, जैसा कि जो भी इसमें डॉक्यूमेंट ज़रूरी चीज़ें थी, तो उनके लिए अपडेट है और 16 दिन के लिए बढ़ गया है तो अच्छी बात है। और आप लोग ये फॉर्म को फिलअप कर लीजिए। और दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि 24 तारीख को इस पर सुनवाई है, जैसा कि एज रिलैक्सेशन से रिलेटेड छात्र डिमांड कर रहे हैं कि इस पर उम्र छूट दी जाए। अब देखिए सुनवाई होने के बाद अपडेट आती है, ऑफिशियल अपडेट मिलती है कि नहीं, इस पे चर्चा बाद में होगी। तो ये अभी ऑफिशियल नोटिस थी तो आपको बता दिया गया है। और दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप अपनी तैयारी भी करते होंगे और इस भर्ती के लिए आप जी जान लगा दीजिए, क्योंकि जल्द ही इसका पेपर भी करवा लिया जाएगा, क्योंकि कोरोना संक्रमण जो है मानकर चलिए कि जून महीने तक ठीक ठाक कंडीशन में आ जाएगा और सारी परिस्थितियां जो हैं सामान्य हो जाएंगी और अगस्त सितंबर के आसपास में इसका एग्ज़ाम भी कंडक्ट करवा लिया जाएगा। तो इस पर आपका विशेष रूप से तैयारी होनी चाहिए। बात करते हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के। तो दोस्तों जैसा कि पहली चीज़ अपडेट आपको देना चाहूँगा कि 5 जून को छात्रों द्वारा बेरोजगार दिवस के रूप में मनाए जाने का ट्विटर अभियान चलेगा और सभी स्टूडेंट जो भी हैं वे लोग ट्विटर पे अपना अकाउंट बना लें। और जैसा कि डेली भी हैशटैग यूज़ करके गवर्नमेंट को टारगेट किया जा रहा है और यहाँ पे टीचर वाले स्टूडेंट हैं तो वो लोग स्टेट के लिए ट्विटर अभियान चला रहे हैं। इसके साथ ही उत्तर प्रदेश अधीनस्थ वाले स्टूडेंट हैं, जैसे एजीटीए के रिजल्ट को लेकर या फिर युवा विकास दल अधिकारी के लिए ज्वाइनिंग को लेकर सभी स्टूडेंट अपने तरफ से एकजुटता दिखा रहे हैं। तो सभी स्टूडेंट इसके लिए प्रिपेयर हैं। 5 जून को ट्विटर अभियान और विशाल ट्विटर अभियान का आयोजन किया जाएगा। तो उससे पहले हो सकता है कि कोई नोटिस जारी हो, लेकिन आपको इन सभी लॉलीपॉप के चक्कर में नहीं पड़ना है। आपको अपनी जो बात है वो रखना है ट्विटर अभियान के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से। और हैशटैग जो होगा आपको बता दिया जाएगा एक दो दिन पहले ही।
अब बात करते हैं दोस्तों इसमें रिजल्ट के बारे में। तो दोस्तों अपडेट है दो रिजल्ट के बारे में, मंडी परिषद और लोअर टू 2016। जून 10 तारीख के पहले हो सकता है कि आपको दो रिजल्ट में से किसी एक और एक का रिजल्ट देखने को मिल जाए और इसके साथ ही आपको इससे पहले पीईटी से रिलेटेड कोई आपको ऑफिशियल नोटिस देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये अपडेट है। तो उम्मीद की जाती है कि लोअर टू 2016 का रिजल्ट पहले जारी किया जाएगा और मानकर चलिए कि आपको 10 जून के पहले आपको ये रिजल्ट देखने को मिल सकता है। अब मंडी का रिजल्ट जारी होता है कि लोअर टू का, अभी ये सब मीटिंग के ऊपर ही डिसाइड हो पाएगा और ये लोग मीटिंग का आयोजन कर रहे हैं, लेकिन कोई भी डिसीजन अभी रिजल्ट से रिलेटेड अभी नहीं बता पा रहे हैं। और आपको पता होना चाहिए कि सबसे बड़ा हाथ जो इसमें होता है वो होता है शासन का। शासन की तरफ से जब तक कोई ऑफिशियल घोषणा नहीं हो जाती तब तक ये लोग कुछ भी करने वाले नहीं हैं। तो दोस्तों आपको अपडेट दे दी जाएगी इस चैनल के माध्यम से और ये दो रिजल्ट के बारे में अपडेट थी। अब 10 तारीख तक इंतजार करना पड़ेगा छात्रों को, लेकिन उससे पहले आपको 5 जून को एकत्रित होना है सोशल मीडिया पे और ट्विटर अभियान चलाना है। मिलते हैं किसी नए अपडेट के साथ, तब तक चैनल पे बने रहिए, अपना ख्याल रखें, तैयारी करते रहें। Take care, bye bye.